नमस्कार दोस्तों, देखिए छत्तीसगढ़ के पहाड़ों वाला हिस्सा हम लोग देख रहे थे, उसी में आज नेक्स्ट वीडियो है। हम लोग छत्तीसगढ़ के कुछ पठार देखेंगे और जो पहाड़ियाँ जो कुछ कुछ बच गई थी वो वाली पहाड़ी वाला क्षेत्र देखेंगे। आज का जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो से बहुत सारे एग्जाम्स में हर बार क्वेश्चंस आते रहे हैं, इसलिए आप लोग देखिए। आज कुछ कुछ पर्यटन को हम लोग कवर करेंगे, जैसे तालागांव के बारे में हम लोग बहुत बहुत इंपॉर्टेंट जो है एक पर्यटन है छत्तीसगढ़ का, जिसके बार बार जो क्वेश्चन पूछते रहता है कि ये कौन सी नदी के किनारे है, वो वाला हिस्सा हम लोग देखेंगे। उसके अलावा बहुत सारी नदियों का उद्गम वगैरह भी हम लोग आज पहाड़ों के साथ कवर करेंगे। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप लोग वीडियो को देखिए और अच्छे से कॉपी में अपने नोट करते चलिए, ठीक है। इसके पहले हम लोगों ने दो वीडियो और पहाड़ियों वाला बना लिया है, वो वीडियो अगर आप लोग नहीं देखा है तो वो वीडियो जाके देख लीजिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। छत्तीसगढ़ का भूगोल वाला हिस्सा हम लोग कवर कर रहे हैं, तो पूरा आप लोग शुरू से देखते हुए आइए। मिट्टी, जलवायु, भौगोलिक प्रदेश, सब चीज़ हम लोगों ने कवर किया है, ठीक है। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके ये बताना ना भूलिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है, ताकि और भी मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट ला सकूं और आप लोग का रिस्पांस मुझे मिल सके, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं, छत्तीसगढ़ के पठार से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मैंने आप लोग को पहले भी बताया था, जब पाट वाला हिस्सा बताया था, तो पाट और पहाड़ किसको बोलते हैं? पहा-, पहाड़ तो आप जानते हैं, ये जो नुकीला शेप होता है ये, ये पहाड़ है। पठार किसको कहते हैं? पठार जब जो पहाड़ी है उसका जो हिस्सा रहता है, ऊपरी हिस्सा, वो नुकीला ना हो के जब समतल हो, ठीक है, मतलब थोड़ा सा मैदान वाला हिस्सा हो, पहाड़ी का उ-, सबसे ऊंचा हिस्सा नुकीला ना होकर क्या हो, ऊपर का हिस्सा जो है वो समतल हो, तो उसको क्या कहते हैं? पठार कहते हैं। और पाट किसको कहते हैं? पाट जो सीढ़ीनुमा आकृति हो इस तरीके का, तो ये तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। तो पठार वाला हिस्सा देख रहे हैं, ठीक है, जिसका ऊपरी हिस्सा नुकीला ना होकर समतल होता है उसको पठार कहते हैं, ठीक। तो हम लोग छत्तीसगढ़ का पठार देख रहे हैं, तो हम लोग आज दो पठारों के बारे में पढ़ेंगे। पहला पेंड्रा का पठार, ठीक है, पेंड्रा का पठार कहते हैं इसको। पेंड्रा का पठार का विस्तार कौन कौन से जिले में है? गौरेला पेंड्रा मरवाही जो नया जिला बना है, मुंगेली जिला और कोरबा जिला, ये तीन जगह विस्तार है इसका। और ये ध्यान रखना कि पेंड्रा का पठार भी किसका हिस्सा है? maikal parvat shreni का हिस्सा है पेंड्रा का पठार। तो इसका विस्तार देख लेते हैं हम लोग। गौरेला पेंड्रा मरवाही यहाँ पर है कुछ, ठीक है, ये बिंदु डाल रहा हूँ मैं, गौरेला पेंड्रा मरवाही, नीचे में जस्ट उसके मुंगेली जिला है और यहाँ पर कोरबा जिला है। तो तीन जिलों में इसका पूरा विस्तार है, किसका? पेंड्रा लोर, ए, पेंड्रा के पठार का, ठीक है। लेकिन सर्वाधिक विस्तार कहाँ है? गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में इसका सर्वाधिक विस्तार है, ये भी याद रखना, ठीक है। अब इस पेंड्रा के पठार के अंतर्गत जो कि maikal parvat shreni का हिस्सा है, खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी आती है, ठीक है। खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी कहाँ है? गौरेला पेंड्रा मरवाही में है, ठीक है।
जहां से अरपा नदी का उद्गम हुआ है। ठीक, खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी कहाँ है? गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में है। पहले ये बिलासपुर जिले का हुआ हिस्सा हुआ करती थी, लेकिन बिलासपुर जिले से जब से गौरेला पेंड्रा मरवाही कटकर अलग हुआ, ये गौरेला पेंड्रा मरवाही के अंतर्गत ये पहाड़ी आती है जहाँ से अरपा नदी का उद्गम होता है। अब थोड़ा सा हम लोग अरपा नदी के बारे में देख लेते हैं। अरपा नदी बिलासपुर की जीवन रेखा कहलाती है, क्योंकि गौरेला पेंड्रा मरवाही से निकलकर कहाँ जाती है? वो बिलासपुर जिले में प्रवाहित होती है। यहाँ से निकलकर कहाँ जाएगी? बिलासपुर जिले में जाती है और बिलासपुर के मध्य से प्रवाहित होती है, इसलिए बिलासपुर की इसको जीवन रेखा कहा जाता है। और जहाँ पर अरपा भैंसाझार परियोजना भी संचालित है। अरपा भैंसाझार परियोजना के माध्यम से सिंचाई परियोजना है, एक तरीके से आसपास के क्षेत्रों में सिंचाई की जाती है इस परियोजना के माध्यम से। ठीक है, अरपा नदी की सहायक नदी कौन सी है? खारंग नदी है। कौन सी नदी है? खारंग नदी। अरपा नदी की सहायक नदी खारंग नदी है, जिस पर आनंद सागर जलाशय बना हुआ है। जो डैम है, आप बिलासपुर के थोड़ा आगे जाएंगे तो लगभग 15-20 किलोमीटर के बाद आनंद सागर जलाशय आता है, जिसको आप लोग खूंटाघाट डैम के नाम से भी जानते हैं। ठीक है ना, उसका नाम क्या है? आनंद सागर जलाशय। ठीक है, किस जिला में है पूछता है, याद रखना। और इस आनंद सागर जलाशय में संजय गांधी परियोजना संचालित है। कौन सी परियोजना? संजय गांधी परियोजना। खूंटाघाट बांध, इसी को कहते हैं, खूंटाघाट बांध बना हुआ है। एक चीज और याद रखना, यहाँ वाटर स्पोर्ट्स हब बनाया जा रहा है, मतलब कि वही आपका स्टीमर रहेगा, बोट रहेगा, बोटिंग करने का और सर्फिंग करने का एडवेंचरस पार्क टाइप का उस झील में बनाया जा रहा है। अभी प्रस्तावित है, बना नहीं है अभी, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग वो चीज़ याद रखना, करंट अफेयर्स का है वो क्वेश्चन। तो संजय गांधी परियोजना चल रही है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अब ये हो गया अरपा नदी के बारे में, इसकी सहायक नदी खारंग नदी के बारे में। अब हम लोग को देखना है कि पेंड्रा के पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। तो यहाँ दो चोटी है, एक लाफागढ़ की चोटी, एक पलमागढ़ की चोटी। तो पलमागढ़ की जो चोटी है, सबसे ऊंची चोटी अगर पूछेगा पेंड्रा के पठार का, तो पलमागढ़ की चोटी है, जो इसका हाइट है 1080 मीटर। ठीक है, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पलमागढ़ की चोटी। इसको याद रखना ना अच्छे से, 1080 मीटर जिसकी हाइट है। ये कहाँ है पलमागढ़ की चोटी? गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला में है। ठीक है, अब एक और चोटी याद रखना, लाफागढ़ की चोटी, ये कोरबा जिला में है, इसका हाइट है 1048 मीटर, जो दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, ये कोरबा जिला में है। कौन सा? लाफागढ़ की चोटी। तो पेंड्रा के पठार का सबसे ऊंची चोटी बोलेगा तो कौन सा? पलमागढ़ की चोटी है। और एक चोटी लाफागढ़ की चोटी भी है जो 1048 मीटर है, जो कोरबा जिला में है। पलमागढ़ की चोटी गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला में है। तो इतनी चीज़ें आपको पेंड्रा के पठार से याद रखनी, इतने ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, इससे ज़्यादा पढ़ने का कोई आपको जरूरत नहीं पड़ेगा कहीं से भी। ये कंटेंट आपका पेंड्रा के पठार से संबंधित जितना भी क्वेश्चन आएगा वो बन जाएगा आपका। ठीक, ये हो गया आपका पेंड्रा के पठार। अब देखते हैं हम लोग आगे चलते हैं lormi ka pathar. lormi ka pathar, ठीक है, lormi ka pathar में थोड़ा सा अगर आप नीचे आते हैं, ठीक है, यहाँ पर आप देखो, ये हो गया पेंड्रा का पठार आपका विस्तार। अब ये मिटा रहा हूँ, ठीक है, lormi ka pathar में यहाँ पे गौरेला पेंड्रा मरवाही है और यहाँ पे क्या है, मुंगेली है, नहीं बिलासपुर और मुंगेली, बिलासपुर है और यहाँ पर मुंगेली है।
तो कौन से जिले, कौन दो जिले में है लोरमी पठार का विस्तार? बिलासपुर और मुंगेली। लेकिन सर्वाधिक विस्तार कहाँ है? तो मुंगेली जिला में है सबसे ज़्यादा विस्तार। तो जो कहाँ है करके पूछेगा अगर आप ऑप्शन में, तो दोनों जिला अगर दिया है तब भी आपको क्या मारना है? मुंगेली मारना है। क्यों? क्योंकि सर्वाधिक विस्तार वाला जिला को हम लोग लेते हैं। अगर एक रहा, एक ही दोनों में से ऑप्शन रहा बिलासपुर या मुंगेली में से, तब तो आप वही मारेंगे। लेकिन अगर कहीं ऑप्शन में दोनों ऑप्शन रहा तो देख ध्यान रखना है कि सर्वाधिक विस्तार जिसका है वहां से उसको उस ऑप्शन को लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मुंगेली जिला में लोरमी के पठार का सर्वाधिक विस्तार है। यहाँ से कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो मनियारी नदी का उद्गम होता है, ये याद रखना। lormi ka pathar जो मुंगेली जिला में है, मुंगेली के लोरमी के पठार से कौन सी नदी का उद्गम होता है? मनियारी नदी का उद्गम। अब मनियारी नदी के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, उसको आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। दो चीज़ याद रखना, मनियारी नदी क्या है? शिवनाथ की सहायक नदी है। शिवनाथ नदी का उद्गम कहाँ से होता है? गढ़चिरौली महाराष्ट्र से, यहाँ से, और यहाँ पर पानाबरस की पहाड़ियों से राजनांदगांव में प्रवेश करके फिर छत्तीसगढ़ में ये प्रवेश करती है। शिवनाथ नदी महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ठीक है। जब हम लोग अपवाह तंत्र वाला हिस्सा देखेंगे तो बताऊंगा इसके बारे में और डिटेल। शिवनाथ नदी अभी बेसिक जान लीजिए, महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। इसी शिवनाथ नदी की सहायक नदी है मनियारी नदी, ठीक है। और शिवनाथ नदी के तट पर, ठीक है, शिवनाथ और मनियारी नदी, मनियारी नदी जो है वो कहाँ से निकलता है? मुंगेली के लोरमी के पठार से मनियारी नदी निकलता है। और मनियारी नदी शिवनाथ नदी की सहायक नदी है। तो मनियारी नदी शिवनाथ नदी में जिस जगह पर मिलता है वहां पर दोनों के संगम पर बना है एक ताला गांव। ताला गांव बहुत प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, इसके बारे में हम लोग डिटेल पढ़ते हैं अभी। आप देखिए, पहले पहले समझो क्या बोल रहा हूँ, पूरा वर्ड टू वर्ड लिख लेना जो बोल रहा हूँ। मनियारी नदी मुंगेली के लोरमी के पठार से निकलती है और जहां मनियारी नदी शिवनाथ नदी से मिलती है तो दो, दोनों के संगम पर ताला गांव नामक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल छत्तीसगढ़ में स्थित है, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये हो गया। अब ताला गांव के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं। ताला गांव कहाँ स्थित है? ये बेसिकली बिलासपुर जिला में आता है, ठीक है। अब ताला गांव को देख लेना, देवरानी जेठानी मंदिर है यहाँ, ठीक है। देवरानी जेठानी मंदिर कौन सा जिला में है बोलेगा तो बिलासपुर जिला। ताला गांव बिलासपुर जिला, देवरानी जेठानी मंदिर स्थित है कहाँ? ताला गांव में। देवरानी जेठानी मंदिर कौन सी नदी के तट पे है? मनियारी नदी के। तो वैसे तो ये शिवनाथ और मनियारी के संगम पर स्थित है, लेकिन मनियारी नदी देखो, ये मनियारी नदी है, ये जा रहा है, यहाँ पर शिवनाथ नदी है, यहाँ से शिवनाथ नदी, तो ये यहाँ पर स्थित है, ये पास में ही है एकदम। ये शिवनाथ नदी यहाँ, ये मनियारी नदी के एकदम पास में है। अगर कहीं स्पेसिफिकली पूछ दिया कि कौन सी नदी के तट पर स्थित है तो मनियारी नदी के तट पर स्थित है, वरना ये तो संगम पास में ही है, इसलिए शिवनाथ और मनियारी के संगम पर भी स्थित माना जाता है इसको। किस नदी के संगम पर है तो शिवनाथ और मनियारी के, लेकिन स्पेसिफिकली किसी नदी के किनारे है बोलेगा तो मनियारी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है।
तो ये सबसे प्राचीन मंदिर है, छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन मंदिर कौन सा है? देवरानी जेठानी मंदिर है। इसे सरबपुरी शासकों ने बनवाया था लगभग पांचवी सदी के आसपास। सरबपुरी शासकों ने इसका निर्माण करवाया था। ये एक गुप्तकालीन मंदिर है, ठीक है। सरबपुरी शासकों ने इसका निर्माण करवाया था। यहाँ पर प्राचीन रुद्र शिव की प्रतिमा है, ठीक है। प्राचीन सबसे पुराने रुद्र शिव की प्रतिमा है, प्राचीन रुद्र शिव की प्रतिमा कहते हैं। जब पर्यटन वाला हिस्सा देखेंगे तो इसके मंदिर के बारे में और डिटेल पढ़ेंगे, अभी इतना सफिशियंट है। ये जो है वो इतना पढ़ेंगे आपको, इतने में से क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएगा तालागांव से संबंधित। प्राचीन रुद्रशिव की प्रतिमा है यहाँ, ये चीज़ को याद रखना, ये जितना भी बता रहा हूँ सबको, ठीक है। तो ये हो गया आपका lormi ka pathar. अब देखते हैं सीमांत उच्च भूमि। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। सीमांत उच्च भूमि, इसको ये किसको बोलते हैं, पहले भी बताया था मैं इसको। सीमांत उच्च भूमि मतलब सीमा के जो अंत में उच्च भूमि है, मतलब ये जो है छत्तीसगढ़ की सीमा है, पश्चिमी सीमा, तो यहाँ पे जो पठार है, उच्च भूमि का मतलब पर्वत, हाइट पर्वत, तो ये पश्चिमी उच्च भूमि। और ये वाला जो हिस्सा हो गया, यहाँ जो पहाड़ है वो पूर्वी सीमांत उच्च भूमि का हिस्सा आ गया। तो सीमांत मतलब सीमा के अंत में, तो ये सीमा, ये सीमा, यहाँ के अंत में जो पर्वत है उनके बारे में सीमांत उच्च भूमि में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। सीमांत उच्च भूमि के अंतर्गत दो पहाड़ पढ़ने हैं, बहुत सारे पहाड़ ये सब भी सीमांत उच्च भूमि के ही अंतर्गत आते हैं, लेकिन इसको देखो, पेटेचुआ, पेटेचुआ कहाँ है? बालोद में है। याद रखना, पेटेचुआ की पहाड़ी कहाँ है? बालोद जिला में है, लिख लेना, यहाँ पे लिखा नहीं हूँ। पेटेचुआ बालोद जिला में है, जहां से खारून नदी का उद्गम हुआ है। खारून जो है वो रायपुर, रायपुर जो है रायपुर शहर जो छत्तीसगढ़ की राजधानी है, रायपुर शहर खारून नदी के तट पर बसा हुआ है, ठीक है। तो याद रखना, पेटेचुआ पहाड़ी से खारून नदी का उद्गम हुआ है और रायपुर शहर खारून नदी के तट पर बसा हुआ है। खारून नदी शिवनाथ नदी की सहायक नदी है और खारून नदी शिवनाथ नदी से बलौदाबाजार जिले में जाकर मिलती है, ठीक है, ये भी याद रखना, ठीक। खारून नदी और शिवनाथ नदी बलौदाबाजार जिले में जाकर, खारून नदी जाकर बलौदाबाजार जिले में आ, मिलती है। यहाँ पर सोमनाथ एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल भी बसा हुआ है। सोमनाथ जो है छत्तीसगढ़ का सोम, सोमनाथ जिसको कहते हैं, वो जो है वो खारून नदी और शिवनाथ नदी के संगम पर बसा हुआ है, ये चीज़ भी याद रखना। इसके अलावा दूसरी पहाड़ी है दल्ली राजहरा। दल्ली राजहरा की पहाड़ी कहाँ है? बालोद जिला में है, यहाँ पर है, ये वाले हिस्से में बालोद जिला। तो दल्ली राजहरा की पहाड़ी कहाँ है? बालोद जिला में है। बालोद जिला में दल्ली राजहरा की पहाड़ी में धारवाड़ चट्टान का विस्तार है, इसलिए यहाँ पर लौह अयस्क का उत्पादन होता है धारवाड़ चट्टान से। और ये लौह अयस्क भिलाई स्टील प्लांट के लिए निर्यात किया जाता था। भिलाई स्टील प्लांट में इस लौह अयस्क का प्रयोग किया जाता था, लेकिन चूंकि कांकेर के रावघाट की पहाड़ियों से में लौह अयस्क बहुत ज़्यादा मात्रा में और अच्छे किस्म का पाया जाता है, इसलिए अब जो है वर्तमान में कांकेर के रावघाट की पहाड़ी से भिला, भिलाई स्टील प्लांट को लौह अयस्क का आयात निर्यात किया जाता है। यहाँ से नहीं जाता, अब रावघाट की पहाड़ी से जाता है, लेकिन यहाँ से पहले जाता था और अभी भी यहाँ पर लौह अयस्क मौजूद है, ये चीज़ भी याद रखना। तो ये हो गया आपका सीमांत उच्च भूमि, ठीक।
समझ गए। रायगढ़, ये भी सीमांत उच्च भूमि का ही हिस्सा है। रायगढ़, रायगढ़ में कहाँ है? यहाँ पर रदन की पहाड़ी है। कौन सी पहाड़ी है? रदन की पहाड़ी है, जहां से लात नदी का उद्गम हुआ है। अब सिर्फ आप लोग को पहाड़ी कौन से जिले में याद रखना है, इन सब पहाड़ियों के बारे में कुछ खास विशेषताएं नहीं है, इसलिए इसको कौन से जिले में है यही बस याद रखेंगे तो भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेंगे। डायरेक्ट पूछता है इसको, रदन की पहाड़ी कौन से जिले में है या भातृगढ़ की पहाड़ी कौन से जिले में है, और नदियों का उद्गम यहीं से मैं आपको बताते चल रहा हूँ, तो आपको अच्छे से नोट करते चलिए। रायगढ़ में रदन की पहाड़ी है जहाँ से लात नदी का उद्गम हुआ है, ठीक है। ये सबको बताऊंगा मैं जब अपवाह तंत्र में लात नदी किसका सहायक नदी है, ये वो सब जो है वो, ठीक है। धमतरी में भातृगढ़ की पहाड़ी है जहां से पैरी नदी का उद्गम हुआ है। पैरी नदी महानदी की सहायक नदी है, पैरी और सोंढूर। तो महानदी, ये भातृगढ़ पहाड़ी कहाँ है? धमतरी जिला में है, ठीक है, वहाँ से पैरी नदी का उद्गम हुआ है। महासमुंद जिले में यहाँ पर पिथौरा की पहाड़ी है। महासमुंद जिले में क्या है? पिथौरा की पहाड़ी है, जहाँ से जोंक नदी का उद्गम हुआ है, ठीक है। तो इसको ऐसे याद रखना, पिज्ज़ा, ऐसे याद रखना पिज्ज़ा, तो पिथौरा से जोंक नदी का उद्गम। पैभे, ऐसे याद रखना भातृगढ़ पहाड़ी से पैरी नदी का उद्गम। इस तरीके से आप ट्रिक बना के भी याद रख सकते हैं। धमतरी जिले की सिहावा पर्वत से, ठीक है, इसको याद रखना अच्छे से, धमतरी जिले के सिहावा पर्वत से महानदी का उद्गम हुआ है, ठीक है। धमतरी जिले में क्या है? सिहावा पर्वत कौन से जिला में है? धमतरी जिला में। इस पर्वत से महानदी का उद्गम हुआ है। सिहावा पर्वत के बारे में श्रृंगी ऋषि आश्रम जो है वो सिहावा पर्वत में है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इसके आसपास के क्षेत्र में कमार जनजाति का निवास है। कमार जनजाति मुख्य रूप से गरियाबंद जिले में निवास करती है, लेकिन धमतरी जिले में भी कुछ कुछ हिस्से में कमार जाति का निवास है। तो यहाँ पर सिहावा पर्वत में श्रृंगी ऋषि का आश्रम है और कमार जाति का निवास है, तो ये भी याद रखना, सिहावा पर्वत से संबंधित महानदी का उद्गम स्थल है, ये चीज़ भी याद रखना। और यहाँ पर धमतरी जिले में एक पहाड़ है नरियर पानी, ये ये भी एक पर्वत है जहाँ से सोंढूर नदी का उद्गम हुआ है। कौन सी नदी का उद्गम? सोंढूर नदी का उद्गम, ठीक, तो ये भी याद रखना। गड़िया पहाड़ इसके अलावा देख ले आप कहाँ है? कांकेर जिला में है, यहाँ पर गड़िया पहाड़ है, ठीक है। अलबका पहाड़ी बीजापुर में है, ये वाला हिस्सा बीजापुर का है, तो यहाँ पर अलबका पहाड़ी है। ये दलहा पहाड़ कहाँ है? जांजगीर चांपा में। यहाँ पर क्या है? दलहा पहाड़ है। यहाँ पर क्या लगता है? मेला भी लगता है दलहा पहाड़ में, जांजगीर चांपा में मेला लगता है नाग पंचमी के दिन। दलहा पहाड़ में कब मेला लगता है? नाग पंचमी के दिन मेला लगता है। अलबका पहाड़ी में ये जो गड़िया पहाड़ है, वहाँ पर कांकेर में गड़िया पहाड़ में सितंबर माह में मेला लगता है। यहाँ पर गड़िया पहाड़ में सितंबर माह में मेला और दलहा पहाड़ में नाग पंचमी के दिन मेला लगता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका जितना भी पहाड़ियाँ थी, हम लोग पहाड़ी जैसी थी और पठार थे, वो हिस्सा जो है हम लोग कवर कर लिए हैं। थोड़ा सा और बचा है उसको देख लेते हैं। बस्तर का मैदान और बस्तर का पठार, ये पूरा दंडकारण्य का पठार का क्षेत्र है, लेकिन आप लोग ये ध्यान रखना कि इसको कहते हैं बीजापुर और सुकमा। ये जो दो हिस्सा है बीजापुर और सुकमा, यहाँ पर बस्तर का मैदान है, ठीक है, याद रखना। इसको बोलते हैं बस्तर का मैदान कहते हैं। जो बस्तर का मैदान का विस्तार किस किस जिले में है पूछेगा तो बीजापुर और सुकमा दो जिले में, लिख लेना। और बाकी जो हिस्सा है पूरे सात जिलों से मिलकर बना है बस्तर संभाग।
तो दो जिलों को अगर छोड़ दें तो पूरा जो हिस्सा कहलाता है, मतलब बाकी के बचे पांच जिले, वो आते हैं बस्तर के पठार के अंतर्गत। क्या आते हैं? बस्तर के पठार के अंतर्गत। बस्तर के पठार की औसत ऊंचाई वाला क्षेत्र याद रखना, लिख लो अच्छे से। बस्तर की पठार, बस्तर का पठार कौन सा है समझ में आ गया। बस्तर के पठार की औसत ऊंचाई वाला क्षेत्र है अबूझमाड़। अबूझमाड़ किस लिए प्रसिद्ध है? अबूझमाड़िया जनजाति निवास करती है, कल बताया था पिछले वीडियो में। अबूझमाड़िया जनजाति निवास करती है। इसके अलावा इस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा, इसलिए छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी भी कहते हैं, सबसे ज़्यादा वर्षा प्राप्त करने वाला क्षेत्र है और इसमें सर्वोत्तम किस्म के सागौन वन पाए जाते हैं, ये चीज़ भी बताया था। तो अबूझमाड़ से संबंधित बहुत इंपॉर्टेंट है, चीज़ों को याद रखना। और तो बस्तर के पठार का औसत ऊंचाई वाला क्षेत्र अबूझमाड़ और बस्तर के पठार की सर्वाधिक ऊंचाई वाला क्षेत्र है नंदीराज चोटी, जो कि दंतेवाड़ा जिला में है, जिसका हाइट है 1210 मीटर, वो भी पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूँ। ठीक है, ये नंदीराज चोटी, तो ये नंदीराज चोटी कहाँ है? दंतेवाड़ा में। तो बस्तर के पठार के अंतर्गत ही दोनों आते हैं। इसके अलावा झीरम घाटी और दरभा घाटी, ये दोनों भी कहाँ आते हैं? बस्तर के पठार के अंतर्गत आते हैं। झीरम घाटी कहाँ है? सुकमा में है। और दरभा घाटी कहाँ है? बस्तर में है। झीरम घाटी सुकमा और दरभा घाटी बस्तर में है। तो ये हो गया आपका बस्तर का पठार और बस्तर का मैदान वाला हिस्सा। तो आज ये जो वीडियो है उसमें हम लोग बस्तर का पठार और पूरे जितने भी छत्तीसगढ़ की पहाड़ियाँ हैं वो सब वाला हिस्सा हम लोग कवर कर चुके हैं। ठीक है, जब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आएंगे तो अपवाह तंत्र वाला हिस्सा जो हम लोग अगले वीडियो से कवर करेंगे। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया, मेरा एफर्ट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट करना ना भूलिए। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।